Hello everyone, तो आज की जो वीडियो है, बहुत ही short है, लेकिन important है regarding CPIS, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपना CPIS जो data है, वो कैसे verify कर सकते हैं, चक कर सकते हैं कि क्या जो data है वो सही है, इसके बहुत सारी तरीके हैं चक करने के लेकिन मैं आपको सबसे easy method दिखाऊंगा तो आप क्या करेंगे, गूगल ओपन करके आप टाइप करेंगे DSCJ official website, जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक link जो है open होगा, डिरेक्टर आप school education jamu, तो इस पर आप क्लिक करेंगे, तो देखे जब आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे देखे, आराए, JKCPS link to view employee personal data, इस पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद, यहाँ पे आपको दिखाएगा select your choice, देखे, आप जो है अपना data, जो है, employee ID से भी चाक कर सकते है, आधार से भी कर सकते है, पें से भी कर सकते है, तो जो आपके पास available हो, तो suppose मैं employee ID से ही करूँगा, तो ID मुझे डालनी है, जो मेरे CPIS code है, जिसे मेरा CPIS जो है, वो है, CHTEDU 00010560, यह मेरा है, CPIS नवर, इसके वाल मुझे अपनी data worth एंटर करनी है, तो data worth एंटर करने के बाद मैं सर्च करूँगा, तो यहाँ पे देखे, मेरा नाम जो है, वो display हो रहा है, महमद अफीस, तो यही मेरा detail है, तो तो employee ID जो है, वहाँ पे में click करूँगा, जो CHTEDUA, यहाँ पे में click करूँगा, तो देखे, यहाँ पे मेरी पूरी detail जो है, वो open हो गई, तो यहाँ से अब मैं check कर सकता हूँ, जिसे पहला है employee information, तो employee information में मैं अपना आदार नंबर, employee code, अपना नाम, department का नाम अगरा, चख क है, तो आप इसको separately note down कर सकते हैं, और इसको आप बाद में contact कर सकते हैं, जो इसके coordinator है, जो इसके साथ CPS के साथ deal करते हैं, तो आप उनसे contact करके अपनी data को correct करा सकते हैं, जिसे मेरा address है, contact detail है, इसी तरह official detail है मेरी, कि मैं initial joining department क्या है, कब मैंने join किया है, वगएरा, वो यह आ मेरी salary detail है, मेरी qualification है, posting detail है, promotion detail है, जो important है, इसमें ज्यादा important जो है, वैसे सारा important है, लेकिन कभी-कभी थोड़ा सा error हो जाता है, जिसे promotion detail में थोड़ा थोड़ा बद गलती हो जाती है, और salary detail में, तो इसको check करना है, तो आप इसको time time पे check कर सकते हैं, और inform accordingly आप inform करा सकते है अपने coordinator से, जो CPI से deal करते हैं, ताकि वो आपकी data को correct करें, तो अगर आपको मेरी video पसंद आई है, तो please मेरी video को like करें, और मेरे channel को subscribe करें, thank you so much.